जानिये चमतकारिक मूर्ती की कहानी जी हाँ, नीमच सिंगोली रोड़ पर दोलत पुरा चुराया है यहाँ पर तीन साल पहले मा महिशा शूर मर्दिनी का मंदिर इस्थापित किया गया है दीवी मा की नीलम पत्थर से निर्मित बेश कीमती मूर्ती यहाँ पर इस्थापित होई है और यहाँ भी बताया जाता है कि मूर्ती नो जनवरी 2004 में चौरी हो गई थी उस समय इस मूर्ती की कीमत 6 करोड रुपे बताई गई थी और राजस्थान के एक तसकर द्वारा अपने साथियों की मदद से मूर्ती चुराई गई थी जिसे चोसर दिन बाद जाईपूर पुलिस द्वारा बरामत कर लिया गया उसके बाद सालों तक देवी मा की मूर्ती सिंगोली थानों में ही रखी रही फिर बाद में इसे मंदिर बनाखर चौराई पर इस्थापित किया गया अब हालत यह है कि इस मूर्ती की रक्षा के लिए गाओं के लोग बारी बारी से ने किबल पहरा देते हैं बलकि मा की फूजार चना भी करते हैं पता चला है कि देवी मा की मूर्ती बहद चमतकारिक है और चोरी होने के बाद देवी मा की मूर्ती को जैपूर पुलिस ने पचरे के ढिर से जब निकालने का प्रयास किया तो जमीम धीरे धीरे हिलने लगी और मूर्ती धीरे धीरे सौता ही बाहर आ गई इसके बाद दौलत पुरा चोराए पर मंदिर का निर्मान कराये गया मूर्ती को ऐसा रखा गया कि दूर से ही उसे देखा जा सके ताकि उसकी चोकसी हो सके अत्यंद कीमती मूर्ती एक बार चोरी होने के बाद अब गाउंवालो दौरा पुरिसके सहयोग से इसकी रख्छा की जा रही है